हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल में आप सब का स्वागत है फ्रेंट्स आज हम सीखेंगे ये डिजाइन इसी डैन को आप लिडीज कारडि कर में बना सकते हैं ये को कि डिजैन की कुष्च रोख सुरू करते हैं ऐस था फंडा इसको हमने बना लेना है आप उतार भी सकते हैं यहां पर बना रही हूं इसके पाद तीन फंडा सीधा सीता में डिजैन बनना है एक दो टे अब इन तीन फंडो को पहले हमने एक बना लेना है तीन फंदो को पहले एक बना लेंगे उसके बाद हमने यह आगे से ना लेकर इसको हमने पीछी से इस तरह से लेना है और एक फंदे के तीन फंदा बना लेंगे इस तरह से थागा आगे की तरह रखेंगे इस तरह से हमने तीन फंदा बना लेना है वापस, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, और पहले हमने तीन फंदों का एक फंदा बना लेना है एक फंदा बनाने की बाद, वापस हम इन तीन फंदों का तीन फंदा बना लेंगे इस तरह समने धागा लेंगे, और एक बार आगे की तरब धागा कुमाएंगे इस तरह से धागा लेके एक भंदे का तीन भंदा बना लेंगे साइट वाला है इसको हमने चीदा बना लेना है फर्स्ट रो यहां पर हमारी कम्प्रीट हो चुकी है डिजाइन की सेकंड रो रॉंग साइट पूरी रो उल्टा बना के कम्प्रीट कर लेंगे सेकंड रो यहां पर हमारी कम्प्रीट हो चुकी है इन्हीं दो रो को हम बार बार रिपीट करेंगे अब क्या करना है इधर हम डिजाइन बनाएंगे और इधर तीन फंदी सीधे बना लेंगे इसता फंदों तो हमने सीधा बना लेना है अब तीन फंदों का इधर हमने एक फंदा बना लेना है इस तरह से तीन फंदों का पहले हम एक फंदा बनाएंगे वापस इसको उल्टे हाथ की स्लाइमे रखेंगे इस तरह से और इधर वापस हमने तीन फंदों का तीन फंदा बना लेंगे इस तरह से एक वर धागा आगे की तरब को माएंगे और इसको हमने सीधा बना लेना है तीन फंदे के तीन फंदे बन गए और जहां डिजाइन बना रखा इधर अब हमने तीन फंदा सीधा बना लेंगे एक दो 3. 3 फंदों को पहले हमने घटाना है इस तरह से फिर इस फंदे को हम ने उल्टे हाथ की सिलाएं में रखेंगे और इस तरह से हमने 1 फंदे के 3 फंदे बना लेने हैं धगागे कि तरह इसको भी हमने सीधा बना लेना है इस तो से बन क्या है फ्रेंज से रॉंग साइड रॉंग साइड में पूरी रो उल्टा बना के कमप्टीट कर लेनी है इस रॉंग साइड में मरी कमप्टीट हो चुकी है दो रोका डिजेंजर फ्रेंज से आप इसको लीडीज कार्डिगन में अपलाई कर सकते हैं और लीडीज स्वेटर में भी आप इसको अपलाई कर सकते हैं पूरा बन के इस तरह से दिखेगा आप देख सकते हैं थेंक यू फी मिलते एक नए वीडियो के साँ